नमस्कार दोस्तों, मैं rajendra tiwari और आप देख रहे हैं jyotish mantraa। आज हम जानेंगे कि पेन की इंक के कलर का आपकी किस्मत से क्या कनेक्शन है। मतलब क्या इंक के कलर आपकी किस्मत या भाग्य पर कुछ असर डाल सकते हैं? अगर हाँ तो क्या और कैसे? लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे इस चैनल jyotish mantraa को सब्सक्राइब करें। तो सामान्यतः हम लिखने के लिए पांच कलर के इंक पेन का यूज़ करते हैं या पांच कलर के इंक वाले जो पेन है उसका हम यूज़ करते हैं, जैसे कि red, black, blue, green and pink. यही वो कलर है जिससे हम सभी लोग सामान्यतः लिखते हैं। अब आगे मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि अगर आपका कोई पर्टिकुलर ग्रह अगर वीक है, ख़राब है, तो आप इन कलर के पेन का यूज़ करके उसको कैसे स्ट्रांग कर सकते हो, ये मैं आपको जानकारी देता हूँ। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि आप हमेशा एक ही पेन का यूज़ कीजिए। मतलब आप चाहे बार-बार आप रिफ़िल बदल लीजिए, लेकिन जो पेन है वो आप एक ही रखिए। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि पेन लिया टेन रुपीज़ का या फाइव रुपीज़ का, वो ख़त्म हुआ, पेन को फेंक देते हैं, फिर दूसरा पेन खरीद लेते हैं। ऐसा नहीं करिए, आप अच्छा पेन खरीदिए, आप बार-बार उसकी रिफ़िल बदल लीजिए, लेकिन पेन आपका एक ही होना चाहिए। इसके आपको परिणाम अच्छे मिलेंगे अगर आप एक ही पेन का यूज़ करते हैं तो। चलिए सबसे पहले बात करते हैं हम रेड इंक की या लाल कलर के पेन की। मैं यहाँ पर पेन के कलर की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ इंक के कलर की, यानी जो पेन कोई से भी कलर का हो लेकिन इंक कौन सी है उसमें, इस बात पर डिपेंड करता है। तो अभी मैं बात कर रहा हूँ लाल कलर के स्याही वाले पेन की। जैसे कि आपको पता है कि लाल रंग जो होता है वो सूर्य और मंगल का कलर होता है। सपोज करिए आपका सूर्य या मंगल दोनों में से कोई भी या दोनों ही अगर आपकी कुंडली में ख़राब है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अगर इन कलर के पेन का यूज़ करोगे, मतलब रेड पेन का यूज़ करोगे, तो आपकी दोनों जो ग्रह हैं वो स्ट्रांग होने लगेंगे। इस रंग की स्याही का प्रयोग करने वाले जो लोग होते हैं उनके पास ताकत होती है। ताकत यहाँ फिजिकल स्ट्रेंथ की बात नहीं कर रहा हूँ, ताकत मतलब उनके पद की ताकत होती है, उनके जो, उनकी जो सीट होती है उसकी पावर की बात कर रहा हूँ मैं। ये लोग वो होते हैं जो अपनी गलती पर नियंत्रण भी करना जानते हैं और साथ ही उसको सुधारने की उनमें क्षमता भी होती है। इस कलर के इंक का प्रयोग उसी समय करना चाहिए जबकि आप उस शक्ति का प्रयोग कर रहे हो, मतलब जिस पोजीशन है जो आपकी, उस पोजीशन का जब यूज़ कर रहे हो तभी आपको इस कलर का यूज़ करना चाहिए। लेकिन किसी भी जगह अगर आपने इस कलर का यूज़ किया तो आपके संबंध खराब हो सकते हैं, आपके संबंध उनसे बिगड़ सकते हैं। चलिए हम बात करते हैं अब ब्लू पेन की या ब्लू इंक वाले पेन की। तो जैसे कि आपको मालूम है कि अक्सर सभी जगह ब्लू पेन से ही लिखा जाता है। इसका भी एक कारण है ब्लू, क्योंकि ब्लू जो कलर होता है वो बुद्धिमान शनि का कलर होता है और ब्लू पेन इसलिए ज़्यादा यूज़ करते हैं क्योंकि इस कलर की यूज़ करने से इंसान की बुद्धि में विकास होता है।
बुद्धि के विकास में ये कलर सहायक होता है, इसलिए उसका उपयोग ज़्यादातर लोग करते हैं। जो लोग ब्लू कलर की स्याही का यूज़ करते हैं उनमें मामलों को जल्दी से सुलझाने की क्षमता डेवलप होती है, यानी अगर कोई भी उलझन होती है तो उनको जल्दी से सुलझा लेते हैं। लेकिन आपको इस बात का ध्यान रखना है कि कभी भी प्रेम और लॉ एंड ऑर्डर के जो मामले होते हैं उसमें इस कलर का यूज़ नहीं करना है। आपको इस कलर का यूज़ करने से आपको बचना है, अन्यथा आपको हानि हो सकती है। साथ ही मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपकी कुंडली में या आपको ऐसा लगता है कि आपका शनि खराब है तो आपको इस कलर का पेन का यूज़ करना चाहिए ताकि आपका जो शनि है वो स्ट्रांग हो। अब हम बात करते हैं ग्रीन इंक पेन की, या कह सकते हैं हरे कलर की जो स्याही होती है उस पेन की हम बात करते हैं। तो जैसे कि आपको मालूम है कि जो ग्रीन कलर होता है, जो हरा कलर होता है, बुध का कलर होता है वो। साथ ही ये कलर धन और निर्णय के मामलों में प्रभावशाली भूमिका अदा, अदा करता है। मतलब धन के मामले हो या निर्णय लेने की जो क्षमता होती है उसमें ये बहुत बड़ा योगदान देता है। अगर कोई व्यक्ति इस कलर की स्याही का नियमित प्रयोग करता है तो ऐसे व्यक्ति की आर्थिक उन्नति होती है, वह साथ ही निर्णय लेने की जो क्षमता है वो भी बढ़ती है। जो लोग धन, वित्त व न्याय से संबंधित काम करते हैं उनके लिए ये स्याही हमेशा अच्छे परिणाम देती है। मान लीजिए किसी व्यक्ति का निर्णय लेने की क्षमता अच्छी नहीं है या धन संबंधी किसी प्रकार की प्रॉब्लम है तो उसको ग्रीन कलर के पेन का यूज़ ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए। चलिए बात करते हैं ब्लैक इंक की या काली स्याही वाले पेन की। ये जो कलर है वो शक्तिशाली शनि का रंग है। इस कलर का प्रयोग करने वाले व्यक्ति भावनाओं और दायित्वों के प्रति सजग होते हैं, यानी ऐसे व्यक्ति भावनाओं के प्रति और अपने जो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसके प्रति हमेशा सजग रहते हैं। सामान्य रूप से तकनीकी मतलब टेक्निकली, कानून यानी लॉ संबंधित या फिर हाई पोजीशन पे जो लोग बैठे हुए हैं, इस इंक का प्रयोग उन लोगों को अवश्य करना चाहिए। और जिन लोगों का मन स्थिर नहीं रहता, मतलब बार-बार जिनका मन भटकता रहता है, ऐसे लोगों को भी इस कलर के पेन का यानी कि ब्लैक कलर के पेन का जरूर इस्तेमाल करना चाहिए। साथ ही ऐसे लोग जिनको जीवन में बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है, जिन लोगों का जीवन बहुत ही उतार चढ़ाव वाला रहता है, उन लोग को भी ब्लैक पेन का यूज़ ज़रूर करना चाहिए। चलिए आखिर में बात करते हैं गुलाबी पेन की या पिंक इंक पेन की। जैसे कि आपको पता है कि जो पिंक कलर है वो शुक्र प्रधान कलर है, यानी शुक्र का कलर है। तो जब कभी आपकी भावनाओं को व्यक्त करना हो तो इस स्याही का प्रयोग अवश्य करना चाहिए। मतलब जब भी आपको कभी किसी को लव लेटर लिखना हो तो आप इसी पेन का या इस कलर की पेन का ही यूज़ करना चाहिए। इस स्याही का प्रयोग कविता, कथा और प्रेम की अभिव्यक्ति करने के लिए उत्तम कलर होता है। यानी ये अगर आप इन तीनों चीज़ों को इस कलर की पेन से लिखेंगे तो इसके परिणाम आपको अच्छे मिलेंगे।
अगर सफ़ेद कागज़ पर गुलाबी स्याही से प्रेम और कला की अभिव्यक्ति करते हैं आप, तो उसमें सफलता मिलने की ज़्यादा संभावना होती है। लेकिन साथ ही आपको एक बात का और ध्यान रखना है कि अगर आप इस पेन का, इस कलर की इंक का ज़्यादा प्रयोग करोगे तो आप ज़्यादा इमोशनली हो जाओगे। हो सकता है इमोशनली डिसऑर्डर आपको हो जाए। इस कारण आपको ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा इसका प्रयोग नहीं करना है। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो और उसमें दी गई जानकारी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल jyotish mantraa को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए विषय के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।